नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत Olympic Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज लगभग तीन से चार दिन के बाद में मैं वीडियो ला रहा हूँ। एक्चुअल में आप समझ सकते हो कि अपनी भी कुछ प्रॉब्लम होती है, अपना भी कुछ शेड्यूल है, हम भी कुछ एक तरह से समझ लीजिए कि हमारी भी कुछ दैनिक दिनचर्या है, उसी के चलते कभी कभी वीडियोज़ लेट हो जाता है। और लेट क्या, अगर जिस टाइम पे मैं बैठता हूँ उस टाइम पे सब कुछ इन्वायरमेंट सही रहे तो वीडियो शूट हो जाया करे, रिकॉर्ड हो जाया करे, लेकिन जब मैं लेके बैठता हूँ तो उस टाइम पे वीडियोज़ में काफ़ी नॉइज़ इन्वॉल्व हो जाती हैं, इसीलिए मन नहीं करता है कि रिकॉर्ड किया जाए। चलिए ठीक है दोस्तों, आज काफ़ी समय के बाद में टाइम मिला है और लगभग रात का एक सवा एक बज रहा है, मैं इस टाइम पे इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मेहनत को समझेंगे और वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे। तो वीडियो के स्टार्टिंग में हम आपको बताते हैं कि पहले जो प्रमुख इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पर्टिकुलर इस चैप्टर से पूछा जा सकता है वो कैसे पूछेगा, किस तरह का क्वेश्चन आपका। हाँ अच्छा, मैंने चैप्टर के बारे में तो बताया नहीं कि आज हम पढ़ने वाले क्या हैं। आज हम देखने वाले हैं ग्राम विकास शोध प्रणाली, ठीक है। एकदम से यूनिक चैप्टर है, आपको यूट्यूब पे आई थिंक अभी ये वीडियो कहीं नहीं मिलेगा। और दूसरी बात यह है कि कोई भी टीचर इसका एक्सपर्ट नहीं है, क्योंकि इस शोध प्रणाली में आप ये समझिए कि यहाँ पे कई सारे सब्जेक्ट्स का इन्वॉल्वेशन इन्वॉल्व इन्वॉल्व होता है, आप आप समझ सकते हो। जैसा कि मैं आपको बात करूँ कि अगर इसमें आप सांख्यिकी देखोगे तो ये भी इन्वॉल्व होता है, तो कोई भी टीचर ऐसा नहीं है कि सांख्यिकी एक्सपर्ट होगा जो आपको ये पढ़ाएगा, ठीक है, ग्रामीण पढ़ाएगा। ऐसे ही आप यहाँ पे देखोगे तो एक तरह से साइकोलॉजी भी यहाँ पे यूज हुआ है, साइंस भी यूज हुआ है, यानी कि वैज्ञानिक तरीका भी यूज हुआ है। मैंने बताया कि मैथ ऑलरेडी यूज हुआ है, यानी कि ये चैप्टर आप देखोगे तो कोई पार्टिकुलर इसका टीचर नहीं है। हाँ, जो जितने अच्छे से डिफाइन कर देगा स्टूडेंट्स को उतने अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो कोई भी इसमें एक्सपर्ट नहीं है, आप किसी को भी ऊपर नीचे नहीं कर सकते हो। चलिए ठीक है, हम वीडियो सेशन स्टार्ट करते हैं। और वीडियो सेशन के पहले थोड़ा सा हम कुछ क्वेश्चन लेंगे, दस पाँच क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है इस चैप्टर से, ठीक है। बाकी हम एमसीक्यू भी करेंगे, पूरा एमसीक्यू के लिए आप लोग थोड़ा वेट कीजिए। जस्ट हमारा जैसे अस्सी परसेंट खत्म होगा लगभग, मुझे लगेगा कि हाँ कुछ चैप्टर हम छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं इसको, जब हम आपका सिलेबस आ जाएगा तब हम देख लेंगे, तो उसी टाइम पे हम एमसीक्यू स्टार्ट करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग एमसीक्यू में अपना फुल पार्टिसिपेट पार्टिसिपेंट्स देंगे और एमसीक्यू को आप शुरू से लेकर लास्ट तक भी देखेंगे, क्योंकि वहाँ पे हम जस्ट प्रैक्टिस करवाएंगे। जो यहाँ से छूटा है वही आप वही वही आपको वही क्वेश्चन आपको एमसीक्यू में देखने को मिलेगा, या फिर जो इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। चलिए, हमारा जो पहला क्वेश्चन ये है, सामाजिक अनुसंधान का प्रेरक तत्व क्या है? सामाजिक अनुसंधान का प्रेरक तत्व, प्रेरक का मतलब दोस्तों होता क्या है? प्रेरक का मतलब अगर आप इंग्लिश में देखोगे तो उसका मतलब होता है इंडक्टेंस, ठीक है। साइंस की भाषा में बता रहा हूँ, बाकी और तो मुझे पता नहीं है। इंडक्टेंस होता है प्रेरक, प्रेरकत्व तो आप लोग पढ़े होगे। तो यहाँ पे प्रेरक का मतलब होता है किसी को आगे आगे बढ़ने के लिए फोर्स करना, यानी कि सामाजिक अनुसंधान अनुसंधान, अनुसंधान का मतलब ये होता है दोस्तों कि आप कोई पर्टिकुलर एक चीज़ पकड़ लो, उसमें जो चीज़ें डाउट आपको आ रही हैं उस पर शोध करो, उसको देखो, उस, उससे जो ज्ञान प्राप्त हो रहा है उसको चेक करो। मतलब इस पर आपको एक तरह से शोध करना है। शोध बोले तो अनुसंधान, ठीक है, बस यही है कि अनुसंधान का मतलब होता है किसी विषय वस्तु पर शोध करना। अब वो विषय वस्तु सामाजिक भी हो सकती है, ठीक है, प्रयोगात्मक विषय वस्तु भी हो सकती है, कोई वैज्ञानिक इन, अ, कोई वैज्ञानिक इन्वेंशन वगैरह हो रहा है, क्या बोलते हैं उसको, आविष्कार वगैरह हो रहा है, वहाँ पे भी आपका शोध चल सकता है। आप शोध किसी पे भी कर सकते हो, आप किसी के गुण पे शोध कर सकते हो, किसी आदमी के ऊपर शोध कर सकते हो, किसी जानवर के ऊपर शोध कर सकते हो। यानी कि शोध का मतलब क्या है, जस्ट अनुसंधान, उसकी, उसका एक वैज्ञानिक निष्कर्षण, वैज्ञानिक उसका डिसीजन, ठीक है, कि आपने क्या चीज़ें उससे निकाली है, क्या आपने उससे ज्ञान प्राप्त किया है, यही होता है अनुसंधान और यही होता है शोध। फिलहाल इतना मैंने अपनी तरफ से बोल दिया, आगे जो अभी, अ, थ्योरी आएगी उसमें हम देख लेंगे क्या कैसे एक जो एक होता नहीं कि परिभाषा, एक जो डेफिनेशन होता है उसको हम वहाँ पे देख लेंगे। ये तो मैंने आपको बता दिया अपनी भाषा में, ठीक है। चलिए दोस्तों ये देखते हैं यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है। सेकंड क्वेश्चन है, सोशल रिसर्च पुस्तक के लेखक कौन है? सोशल रिसर्च पुस्तक के लेखक आपके लुंडबर्ग हैं, ठीक है। इसके बाद में अगला जो हमारा क्वेश्चन है ये है design of social research. Again आप ध्यान देना, ये मैंने इसलिए ले लिया क्योंकि यहाँ पे सोशल रिसर्च है और यहाँ पे है डिज़ाइन ऑफ सोशल रिसर्च। तो डिज़ाइन ऑफ सोशल रिसर्च का जब मतलब आएगा तो ये आपको करना है एक ऑफ, एक ऑफ इसके राइटर हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है सामाजिक अनुसंधान में प्रयोग की जाने वाली गुणात्मक पद्धति नहीं है। तो सामाजिक अनुसंधान, जैसा कि मैंने बताया था कि कई तरह के अनुसंधान हो सकते हैं, तो यहाँ पे सामाजिक अनुसंधान की बात हो रही है। तो सामाजिक अनुसंधान में जो गुणात्मक पद्धति प्रयोग नहीं की जाती है वो है साक्षात्कार अनुसूची। देखिए दोस्तों, गुणात्मक पद्धति का मतलब होता है किसी चीज़ की क्वालिटी को लेके उस पर हम शोध करें, ठीक है। उसकी क्वालिटी क्या हो सकती है उसको हम कई तरह से देखें। तो वहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सहभागी, सहभागी भी नहीं होगा, जीवन इतिहास भी नहीं होगा, साक्षात्कार निर्देशिका भी नहीं होगा और साक्षात्कार अनुसूची आपका होगा, ठीक है। नहीं नहीं, यहाँ पे जो चीज़ें हो रही है अपोनेंट आपको देखना है कि कौन सी गुणात्मक पद्धति नहीं है, तो साक्षात्कार अनुसूची आपकी गुणात्मक पद्धति नहीं है। दोस्तों यहाँ पे क्या है कि आपको शाब्दिक अर्थ लेके चलना है। एग्जाम टाइम में क्या होता है, ये चैप्टर ऐसा चैप्टर अगर बाई चांस ये आपके, अ, सिलेबस में देता है, आपको डिफाइन करता है कि हाँ ये चीज़ आपको पढ़नी है, तो आप समझ लीजिए कि इसमें अगर कहीं क्वेश्चन घुमा के देखा तो यही वो चैप्टर है जिसमें आप फिफ्टी फिफ्टी में फंसोगे, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे आप फिफ्टी फिफ्टी में जब भी फंसना तो आप वहाँ पे रिस्क ले लेना, क्योंकि आपका जो मन होगा, ठीक है, क्योंकि ये चैप्टर ऐसा चैप्टर है कि ये आपके मन और दिमाग पर डिपेंड करता है। फिलहाल चूँकि ग्रामीण परिवेश से संबंधित शोध संस-, शोध अनुसंधान हम यहाँ पे कर रहे हैं, तो आपका जो मन होगा वो राइट साइड में ही जाएगा, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज रहेगा। तो जो आपका राइट साइड वाला होगा उस पर आप क्लिक मार के चले आना, वो हंड्रेड परसेंट या लगभग अस्सी से अस्सी नब्बे परसेंट चांसेस है उसके कि वो सही चला जाएगा, ठीक है। बाकी कभी कभार ऐसा होगा कि सेकंड वाला सही हो सकता है, अदरवाइज चांसेस ज़्यादा हैं कि आप सही ही क्लिक मारो। और वैसे भी वन बाई फोर की जहाँ तक है निगेटिव मार्किंग रहने वाली है, कोई दिक्कत नहीं है, वन बाई थ्री की तो नहीं रहेगी, क्योंकि पिछली बार तो निगेटिव मार्किंग थी ही नहीं, तो इस बार अगर होगी भी तो one by one by four की ही रहने वाली है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों क्या है अगला है क्वेश्चन, मास ऑब्जर्वेशन क्या है। मास ऑब्जर्वेशन क्या है, ये इंग्लैंड की एक संस्था है जो विस्तृत सर्वेक्षण में संलग्न है। विस्तृत सर्वेक्षण मतलब यही होगा कि ऑल वर्ल्ड वाइड इन्वॉल्व होगा, है ना। तो मास ऑब्जर्वेशन क्या है, ये एक इंग्लैंड की संस्था है जो कि विस्तृत सर्वेक्षण में संलग्न है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सामाजिक सर्वेक्षण से संबंधित कौन सी संस्था है। तो भारत में ये मैंने क्वेश्चन इसलिए लिया है क्योंकि आप जान लो कि यहाँ पे जो इंडिया में सामाजिक, अ, अनुसंधान वाली स-, संस्था है वो बस आपको नाम याद रखना है कौन कौन सी है। एक है national council of applied economic research, दूसरा है नेशनल सैंपल सर्वे, तीसरा है इंडियन स्टैटिक्स स्टैटिस्टिक इंस्टीट्यूट। ये तीनों आपके माइंड में होना चाहिए। अगेन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, इंडियन स्टैटिस्टिक इंस्टीट्यूट, दूसरा है नेशनल सैंपल सर्वे, तीसरा है national council of applied economic research, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये सब सामाजिक अनुसंधान से संबंधित संस्थाएं हैं भारत में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है विशुद्ध अनुसंधान यानी कि प्योर रिसर्च। कभी-कभी विशुद्ध को लोग एकदम से गलत वाला, गलत वाला शुद्ध समझ लेते हैं, मतलब शुद्ध का उल्टा विशुद्ध समझ लेते हैं, तो आप ये गलती मत करना। शुद्ध का, शुद्ध का उल्टा जो होता है वो होता है अशुद्ध, लेकिन जब आप विशुद्ध की बात करोगे तो यानी कि शुद्ध का शुद्ध आप बोल सकते हो एकदम से प्योर, ठीक है, इम्प्योर नहीं प्योर, एकदम से जो प्योर होगा उसको हम बोलते हैं विशुद्ध, यानी कि हम उसमें कोई भी कमी नहीं निकाल सकते हैं, दैट इज़ विशुद्ध। तो देखिए यहाँ पे विशुद्ध अनुसंधान के बारे में कौन सा कथन, अ, सत्य है आप ये बोल सकते हो। तो यहाँ पे मूलभूत नियमों की खोज, ऑब्वियस सी बात है कि जब विशुद्ध की बात हो रही है तो हमें उसके मूल में जाना पड़ेगा, यानी कि हमें उसे कॉन्सेप्ट देखना पड़ेगा कि वास्तव में वो कॉन्सेप्ट क्या है। इसके बाद में अगला है ज्ञान के लिए ज्ञान प्राप्त करना, इसका लक्ष्य होना, यानी कि जब हमने किसी चीज़ के बारे में एकदम से ऑब्जर्व कर लिया, ऑब्जर्वेशन कर लिया, इसका हमने, इसका हमें ज्ञान मिल गया है, तो इस ज्ञान को फिर से हम एक बार ज्ञान, इस ज्ञान का भी ज्ञान अर्जन करें कि क्या हमने ये चीज़ें सही पाई हैं, यानी कि ये चीज़ सही है जो हमने अभी तक रीडिंग, रीडिंग ली है, तो इसको बोलते हैं ज्ञान के लिए ज्ञान प्राप्ति का लक्ष्य। ये भी विशुद्ध अनुसंधान के अंतर्गत आता है। अगला है मौलिक सिद्धांतों की स्थापना, यानी कि जो बेसिक था, बेसिक मौलिक सिद्धांतों की स्थापना, ठीक है, आई थिंक आप समझ रहे होंगे। तो ये हमने देखा कि ये जो, अ, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में इस चैप्टर से संबंधित पूछेगा, ठीक है। अब हम आते हैं कंप्लीट अपने चैप्टर पे, अपना थ्योरी क्लास स्टार्ट करते हैं, ग्राम विकास शोध प्रणाली, ठीक है। तो दोस्तों पहले हम ध्यान से समझ लेते हैं कि सामाजिक अनुसंधान होता क्या है या फिर वैज्ञानिक पद्धति वगैरह क्या होती है, इसको हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं एक, एक परिभाषा के बेसिस पे। देखिए परिचय में अगर हम देखेंगे तो सामाजिक समस्याओं को समझने, ठीक, ध्यान से सारी बातों को सुनिएगा, सारी, सारे शब्दों को, मेन चीज़ यहाँ पे शब्दों का खेल है। अगर आप यहाँ पे अगर आपकी, अ, वोकैब बोलते नहीं है, जिसे इंग्लिश में वोकैब होता है, ऐसे यहाँ पे इस चैप्टर में वोकैब का कमाल है। अगर आप शब्द पे आपका कमांड है कि इस शब्द का मतलब क्या होता है, तो वास्तव में इस चैप्टर पे आपका कमांड पहले से ही है, कोई दिक्कत नहीं है, बिना पढ़े जाओगे तब भी आप क्वेश्चन वहाँ पे अटेंड कर लोगे।
देखिए, एक डेफिनेशन के बेसिस पे इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सामाजिक समस्या, सामाजिक समस्याओं को समझने, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, हाँ ठीक है, उनके सत्यापन, ओके, एवं परिमार्जन तथा सैद्धांतिक विश्लेषण के लिए व्यवस्थित वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग ही सामाजिक अनुसंधान है। ठीक है, सामाजिक अनुसंधान क्या है, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ। सामाजिक समस्याओं को समझने, समाज में जो समस्याएं व्याप्त हैं उनको डीप एनालिसिस करके समझना, उनके सत्यापन, उनका सत्यापन करना एवं परिमार्जन। परिमार्जन का मतलब क्या होगा भाई? सत्यापन के बाद में क्या चीज़ें आ सकती हैं? उनके सत्यापन एवं परिमार्जन। ठीक है, आप लोगों में से अधिकांश लोग अगर जानते होंगे तो अच्छी बात है। जहाँ तक मुझे लग रहा है कि सत्यापन के बाद में उनका, उनका कहते नहीं कि प्रोसेस में लाना, ठीक है, प्रोसेस में लाना, उसको आई थिंक परि, परिमार्जन बोलते हैं, जहाँ तक मुझे लग रहा है। बाकी अगर आप समझ रहे हो तो अच्छी बात है। सत्यापन एवं परिमार्जन तथा सैद्धांतिक विश्लेषण के लिए, सैद्धांतिक विश्लेषण का मतलब क्या है? अगर नॉर्मली आप सिद्धांत का मतलब समझोगे तो एक तो थ्योरेटिकल होगा, एक होता है, ठीक है, थ्योरेटिकल विश्लेषण यानी कि जो थ्योरी बनी है आई थिंक उसका विश्लेषण करना कि कोई जो चीज़ें हमने करी हैं विश्लेषण वगैरह जो भी हमने डेटा यहाँ पे लिया है, चाहे वो मैथमेटिकल है चाहे वो साइंटिफिक डेटा है, वो चीज़ें सही हैं कि नहीं सही है, उसका विश्लेषण करना के लिए व्यक्ति व्यवस्थित यानी कि सारी चीज़ों का अब इतना जो हमने किया इनको व्यवस्थित तरीके से, इस व्यवस्थित तरीके से करना, इसको एनालिसिस करना वैज्ञानिक पद्धति के बेसिस पे ही सामाजिक अनुसंधान है। आई थिंक जो मैंने कहना चाहा वो आप सुने होंगे, समझे होंगे। बातों को समझिए, जो मैं कह रहा हूँ उसको आराम से समझिए, फिर कोई दिक्कत नहीं होगा। इस चैप्टर को हम आराम से धीरे धीरे पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे वैसे मेरी फास्ट भागने की आदत है, लेकिन आराम से इसको करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसको अगर मैं पढ़ते चला जाऊँगा तो शायद बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आएगा, आएगा। तो देखिए, इसका जो डेफिनेशन है इसको कई सारे वैज्ञानिक ने या फिर दार्शनिक ने अपने अपने हिसाब से दिया कि सामाजिक अनुसंधान किसे बोलते हैं। लेकिन देखिए, अगर हम यहाँ पे सारे वैज्ञानिक को यहाँ पे लिखते या फिर जो भी जिन्होंने डेफिनेशन दिया था अगर उनको लिखते तो एक पेज पे तो यही पूरा हो जाता कि किनके अनुसार क्या डेफिनेशन है। तो मैंने उसमें से एक आसान सा डेफिनेशन ले लिया जो आपको समझ में आए, और मैंने लिया है हिटने के अनुसार, ठीक है, यानी कि हिटने के अनुसार सामाजिक अनुसंधान क्या है उसको हम देख लेते हैं। आसान है इसलिए मैंने ले लिया, बाकी और भी कई सारे लोग हैं, ठीक है, तो उनका मैंने लेना उचित नहीं समझा, क्योंकि एग्जाम में आपको बस इतना समझ के जाना है कि सामाजिक अनुसंधान एक्चुअल में है क्या। तो इनके अनुसार समाजशास्त्रीय अनुसंधान के अंतर्गत मानव समूह के संबंधों का अध्ययन, ये इंपॉर्टेंट है, मानव समूह का आपस में संबंध, यानी कि जैसे है हमारा समूह, अगर मैं एक बड़े समूह की बात करूंगा, एक एक नेशनल लेवल पर बात करूँगा तो यहाँ पे जो देश है इंडिया और यहाँ पे जो देश है चाइना, इन मानव समूह का इस मानव समूह से क्या संबंध है, इसका हम पिछले, अगर होता नहीं कि पिछले कई सौ कई सौ सालों से, पिछले कई सौ सालों से इस पर अगर हम नज़र रखे हुए हैं तो एक निष्कर्ष पे पहुँचते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। तो ये संबंध का अध्ययन करना ही वैज्ञानिक पद्धति के आधार पे, ऐसा नहीं कि हवा में जो पेपर में निकलता है उसके आधार आधार पे नहीं, वैज्ञानिक पद्धति के आधार पे, डेटा एनालिसिस के आधार पे जो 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 प्रपत्र ऐसे होते हैं जो हाइड किए रहते हैं, पब्लिश नहीं होते हैं, उनके बेसिस पे एक्चुअल ज्ञान हासिल करना। कहते नहीं है कि गुप्तचर बन के कोई चीज़ खबर बाहर की अंदर से बाहर लाना, उस सारी चीज़ों का ज्ञान अर्जन करना एक तरह से सामाजिक अध्ययन, या फिर एक तरह से आप बोल सकते हो कि नेशनल लेवल पे अध्ययन भी आप बोल सकते हो, क्योंकि समाज भी, हालांकि आप नेशनल की जब बात करोगे तो वो समाज नहीं रह जाता है, वो तो फिर एक देश हो गया। लेकिन मैं आपको जस्ट समझाने की बात कर रहा हूँ, ऐसे ही जो मैंने बताया कि भारत और चाइना है, उसको आप एक जस्ट ग्रुप समझ लीजिए, ठीक है। आगे देखिए, इनके अनुसार मैंने बता दिया। अच्छा, एक क्वेश्चन एग्जाम में आया था, आई थिंक हिंदी का पेपर था आपका पेट के एग्जाम में, तो उसमें एक समाज का तो नहीं था लेकिन शास्त्र अंत में लगा हुआ था। तो ये शास्त्र जो लिखा हुआ इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये होता है कि बहुत ही डीप स्टडी करके जो बैठा हुआ है उसको शास्त्री बोलते हैं, ठीक है। यानी कि एक होता है कि जो व्याकरण पढ़ा है, लेकिन एक होता है जो व्याकरण को बहुत अच्छे से डिटेल में कर लिया है उसको शास्त्री बोलते हैं, ठीक है। तो अगर एग्जाम वगैरह में आएगा बाई चांस आपके लेखपाल के एग्जाम में संबंधित कुछ चीज़ें आ रही हैं तो इसको आप मत भूलना। तो ऐसे ही समाजशास्त्री का मतलब क्या है? समाज को बहुत अच्छे से पढ़ने वाला, एकदम से समाजशास्त्री ही हो, ऐसे नहीं कि बस अंजना ओम कश्यप की तरह बस ऊपर ऊपर देख लेना, या फिर कोई जो अपने आप को दिखाता है कि हम बड़े जानकार हैं, ऐसा नहीं है। वास्तव में जो समाजशास्त्री है वो बहुत चुप रहेगा, वो बार बार कहीं कहीं पे जाके इंटरव्यू वगैरह नहीं देगा, वो समाजशास्त्री ही होता है। बहुत डीप नॉलेज होती है उसको अपने पार्टिकुलर एक समाज की। लोग जाते हैं पीएचडी करने, किसी गांव पे पीएचडी होती है, किसी पार्टिकुलर समाज पे पीएचडी होती है, किसी जो होते हैं ना कि जो ट्राइब्स होती हैं उन पे पीएचडी होती है, तो इस तरह से भी उनको बोलते हैं समाजशास्त्री, या फिर उस तरह, उस तरह का जो नॉलेज लेता है उसको हम पार्टिकुलर उस चीज़ का शास्त्री बोल सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, बहुत लंबा हो जा रहा है, ऐसे बोलूँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, और बोलना क्या है, समझाना क्या है, एक टीचर हूँ मैं तो काफ़ी टाइम से ऐसे ही बोलता आ रहा हूँ, तो बोलने को तो कह दोगे तो मैं एक घंटे तो ऐसे लेक्चर ले लूँगा। तो आते हैं अपने पॉइंट पे, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं करेंगे। देखिए अगला पॉइंट है सामाजिक अनुसंधान की प्रकृति। अब हम इसकी प्रकृति को थोड़ा चेक करते हैं। इसकी प्रकृति मैंने ऑलरेडी बताया था आपको कि वैज्ञानिक प्रकृति है, ऐसे नहीं कि कुछ भी हवा में लिखना है, वैज्ञानिक प्रकृति है। जब जहाँ पे अनुसंधान लगता है, जहाँ पे शोध लगता है, जहाँ पे रिसर्च लगता है, वहाँ पे वैज्ञानिक पद्धति अपने आप ही आ जाती है, ठीक है। और सामाजिक जीवन का जो अध्ययन है ये हम वैज्ञानिक विधि से करते हैं। और इसकी जो प्रकृति होती है ये आप देख लीजिए, नवीन तथा पुराने तथा सभी तथ्य पर विश्लेषण करना, ठीक है, जो नवीन था उस पर भी, और इसके साथ में इससे लगा हुआ जो पुराना था उसको भी साथ में लेके चलना और सभी पे विश्लेषण करना, ये भी इसकी प्रकृति के अंतर्गत आता है।
इसके बाद में सांख्यिकीय विश्लेषण का प्रयोग, ज़रूरत पड़ने पे अगर हम मैथमेटिकल डेटा का भी यूज़ कर लेंगे, जैसे मोड मीडियन, जैसे हमने कहा कि आ, मैंने कहा कि आ, जो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है ये किस हिसाब से बढ़ रही है, तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे मैथमेटिक्स आ जाएगा हल्का हल्का, लेकिन हमें करना है वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार सामाजिक अनुसंधान, यानी कि हम यहाँ पे मैथमेटिकल डेटा को यूज़ करेंगे और ऐसे नहीं कि बस माध्य निकाल लिया, ऐसे नहीं। एक उसमें होता है सामाजिक पता नहीं क्या मैथ में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे विचलन होता है, इसके बाद में डाइवर्जन होता है, इसके बाद में बहुत सारे ऐसे होते हैं टर्म जो कि जस्ट मीडियम या फिर माध्य नहीं होता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके कैलकुलेशन के हिसाब से हम फिर चीज़ों को डिफाइन करते हैं, यानी कि हम वहाँ पे सांख्यिकी का भी यूज़ करते हैं। ठीक है, देखिए मैंने बता दिया कि इसमें सांख्यिकी का भी विश्लेषण हो सकता है। दोस्तों सामाजिक अनुसंधान का महत्व हम देखते हैं। सामाजिक अनुसंधान का जो महत्व है ये वास्तव में महत्व है, बिकॉज यहाँ से हमें रियल चीज़ें, रियल डेटा निकल के सामने आता है, तो इसीलिए इसका महत्व है। यानी कि आप देखोगे नॉर्मल भाषा में, नॉर्मल शब्द में देखोगे तो ज्ञान का विकास होता है, अज्ञानता अंधविश्वास मिटता है, सामाजिक कल्याण होता है। सबसे ज़रूरी बात यह है कि अंधविश्वास मिटता है। समाज में अंधविश्वास गांव के लेवल पे आप भी आज देख रहे होगे, कोई किसी को काली माता आ जाती हैं। अभी जस्ट मैं आ, मैंने एग्जांपल इसलिए लिया है क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले आ, कुछ काली जी की पूजा हो रही थी एक जगह पे, तो मैं वहाँ पे मौजूद था। मैंने अचानक देखा कि इस एक बच्ची, एक छोटी सी बच्ची जो पंद्रह से बीस साल के, हालांकि बच्ची नहीं रह गई वो, जो हालांकि वो एटीन प्लस थी, तो आप समझ लीजिए कि एक लड़की थी, तो वहाँ पे उसको उसका सर वगैरह सर हिलने लगा और बाद में फिर पता चला कि लोगों ने कहा उसको काली जी आ चुकी हैं। तो एक तरह से मैं तो फ़िलहाल इसको एक अंधविश्वासी मानता हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से काली जी जो आती हैं वो एक मेंटल डिस्टर्बेंस है, वो एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट पड़ता है देवी देवी का आपके माइंड पे, आपके विश्वास के आधार पे। ठीक है, ऐसा नहीं कि देवी जी आती हैं, आपके विश्वास के आधार पे देवी जी का आपके माइंड पे एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट पड़ता है और उसी के बेसिस पे आपका जो माइंड है वो रिएक्ट करता है, और जब जैसा माइंड रिएक्ट करेगा उसी अनुसार फिर आपकी बॉडी रिएक्ट करने लगती है। हालांकि ये तब होता है जब वास्तव में चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन सौ लोगों में अगर मैं बात करूँगा तो सत्तर लोग ऐसे होते हैं जो फालतू का और बनताऊ बन करते दिखाते हैं कि हाँ उनको आया है। तीस परसेंट ऐसा होता है कि हाँ वो माइंड का वास्तव में कुछ कनेक्शन होता है। ठीक है, तो ये अंधविश्वास वगैरह का भी हम अध्ययन करते हैं इसी के बेसिस पे, यानी कि सामाजिक अनुसंधान यानी कि वैज्ञानिक पद्धति से। अगला है सामाजिक कल्याण। अब जब हम ऐसी कुरीतियों को, ऐसी रूढ़िवादियों को हम दूर करने की कोशिश करेंगे, धीरे-धीरे अपने अंदर सोशल रिफॉर्म लाएंगे, जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं समाज में उनको हम दूर करने की कोशिश करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कि समाज का कल्याण होगा। यानी कि ये सामाजिक अनुसंधान के हिसाब से हम समाज का कल्याण भी कर सकते हैं।
थोड़ा दोस्तों मुझे डेटा को पढ़ने की परमिशन दीजिए, बिकॉज बहुत ज़्यादा समझाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, जो कि मेरा स्टार्टिंग से ही उद्देश्य नहीं रहा है, ठीक है। तो देखिए सामाजिक अनुसंधान के सोपान यानी कि चरण, ठीक है, इसके चरण क्या-क्या होते हैं उसको हम देख लेते हैं। एक है सामाजिक घटनाओं की परिवर्तनशीलता। समाज में घटनाएं जो होती हैं, आज के 90 के दशक में घटनाएं जो हो रही थी उस टाइम पे मुंबई में, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, उस टाइम पे मुंबई में क्या था, अ, ये जो गैंग वगैरह था ना, जो जैसे दाऊद इब्राहिम वगैरह का गैंग था, तो वहाँ से लेके आज तक की जो मुंबई की कंडीशन है, यानी कि आज मॉडर्न टाइम में जो मुंबई की कंडीशन है, इसको हम थोड़ा देखते हैं वैज्ञानिक हिसाब से। तो ये है सामाजिक घटनाओं की परिवर्तनशीलता, वस्तुनिष्ठता का वस्तुनिष्ठता की समस्या। वस्तुनिष्ठता वस्तुनिष्ठता शब्द का अभिप्राय ये होता है कि आप किसी सब्जेक्ट को लेके, उस चीज़ के एनालिसिस को लेके कितने आपकी उससे निष्ठा है, यानी कि आप कितने अच्छे से उस चीज़ को लेके डेडिकेट हो। जैसे कि मैं आपको एग्ज़ाम के लिए, अच्छा एक चीज़ मैं बताऊं, अगर आप लोग बहुत मेरी मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनिएगा, यहाँ वहाँ ध्यान मत दीजिए। देखिए नॉइज़ बहुत आ रही है इसलिए मैं कह रहा हूँ, क्योंकि जस्ट बगल में रामायण चल रहा है, अभी जस्ट इंद्रजीत का वध होने वाला है, तो म्यूज़िक तो अपने उफान पे है और युद्ध भी अपने उफान पे है, तो मेरा भी तो दिमाग डाइवर्ट हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए कोशिश कर रहा हूँ। अभी आप जस्ट देख रहे होगे कुछ टाइम पहले मैं हाई एनर्जी से पढ़ा रहा था, लेकिन अब एनर्जी जस्ट लो हो चुकी है, क्योंकि रात में दो बज रहा है, डेढ़ दो बज रहा है, तो एनर्जी अपने आप लो हो जाती है। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे क्या है। मैंने अभी जस्ट बताया वस्तुनिष्ठता क्या होती है। वस्तुनिष्ठता यही होती है, हाँ मैंने बताया था कि इस चैप्टर को, इस चैप्टर से आप अपनी एक्यूरेसी, अपना जो डेडिकेशन है आपके लेखपाल के एग्जाम से संबंधित, उस चीज़ को भी चेक कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे वैज्ञानिक बेसिस पे अगर आप खुद को भी डिसाइड करोगे, सोचोगे, अपने बारे में एनालिसिस करोगे, अपने बारे में थोड़ा सा मैं समय लूँगा, जस्ट दो मिनट, अपने बारे में आप कैसे डिसाइड कर सकते हो, ज़रूरी बात है इसलिए बता रहा हूँ। अपने बारे में आप ऐसे डिसाइड करो कि आप सुबह जब सो के उठते हो उस टाइम आप क्या सोचते हो, आपकी क्या मेंटल स्थिति होती है, उस चीज़ का टाइम टेबल बनाओ, ठीक है, उस चीज़ को एनालिसिस करो। शाम के टाइम जब आप सोते हो तो क्या आप नेगेटिव माइंडसेट के होते हो, या आप दिन भर पढ़ाई किए हो तो इससे आपका माइंड पॉजिटिव होता है, मॉर्निंग के टाइम में नेगेटिव होता है, पॉजिटिव होता है, दोपहर में कैसा होता है, शाम के टाइम कैसा होता है, आपकी पढ़ाई की प्रकृति कैसी है, लगातार आप पढ़ रहे हो या फिर बस हवा में उड़ रहे हो, या फिर जस्ट वन सेकेंड, हाँ, या फिर हवा में आप उड़ रहे हो। तो ये सारी चीज़ों को अगर आप वास्तव में दो से चार दिन या फिर मैक्सिमम तो एक हफ्ता तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, अगर आपने एक हफ्ता कर लिया तब तो फिर बहुत बड़ी बात हो जाएगी। आप अपनी चीज़ों को आप खुद को जान जाओगे, क्योंकि आप खुद को अपने दैनिक दिनचर्या को आप खुद को एक कॉपी पे उतार चुके हो, थ्योरी पे उतार चुके हो, और उस थ्योरी को अध्ययन करके आप खुद में भी सुधार ला सकते हो। ये चीज़ें हो सकती हैं, प्रयोगात्मक हैं, लेकिन हाँ, लेकिन आपको 10 से 15 दिन काम करना पड़ेगा इस पर। और जब आपने इस तरह से काम करना अपने ऊपर सीख लिया, फिर ऑटोमेटिकली आपकी लाइफ चेंज हो जानी है। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मोह माया में फंसे पड़े हैं। हम लोग जो चल रहा है, जो आंखों से देखते हैं, जो एक इमेजिनरी लाइफ है, उस पर बिलीव करते हैं। लेकिन अगर हम इमेजिनरी लाइफ को एक थ्योरी में बदल के उस पर हम शोध करें एक कॉपी में लिख के कि हमने कितना मेहनत किया है, हम UP लेखपाल के एग्ज़ाम को लेकर कितना डेडिकेटेड हैं, हम क्या यूट्यूब पे जाते हैं, सर्च करते हैं और यूट्यूबर को देख के बस उनको सोचते हैं कि ये अच्छा नहीं पढ़ा रहा है, वो अच्छा नहीं पढ़ा रहा है, वो इस तरह से बोल रहा है, वो इस तरह से अपना नोट्स दे रहा है, वो इतने पैसे ले रहा है। क्या हम बस ये सोचते हैं या फिर हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, कुछ भी समझने के लिए तैयार हैं? कोई अगर ऐसा यूट्यूबर है जैसे मैं हूँ, एक वाइट बोर्ड पे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो आप मुझको जज मत करो कि नहीं नहीं मैं डिजिटल बोर्ड से नहीं पढ़ा रहा हूँ, तो क्या ये आपकी मानसिकता है? यही सारी चीज़ें आपके एग्ज़ाम को, यही सारी चीज़ें आपके UP लेखपाल के एग्ज़ाम को इम्पैक्ट करेंगी, आपके सिलेक्शन को भी इम्पैक्ट करेंगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि कुछ छोटी चीज़ें आपको अच्छा ज्ञान दे के जाती हैं, फिलहाल मेरा ऐसा मानना है। तो आपको क्या करना है, आप किससे कैसा संबंध बना के रखे हो, आपके बगल में जो पार्टनर रह रहे हैं वो लोग कैसे हैं, क्या आप कहीं ऐसे जगह पे तो नहीं फंसे पड़े हो, ऐसे जगह पे तो नहीं आपका रूम है कि वहाँ पे जस्ट आपको बस डिस्टर्बेंस महसूस हो रहा है। एक एक चीज़ें इंटरनल डिस्टर्बेंस, यानी कि कहीं आपका हेल्थ तो नहीं ख़राब है, आपके पेट में तो नहीं प्रॉब्लम रहती है कि इस वजह से आपका पूरा दिन ख़राब जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि प्रॉब्लम हमारे अंदर होती है लेकिन हम प्रॉब्लम को बाहर बाहर देखते हैं, ये भी गलत है भाई। प्रॉब्लम जो हमारे अंदर है यानी कि हमारा पेट ख़राब है। कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर किसी, मैं पेट को बार-बार क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा डिवाइस है आपकी बॉडी में, क्योंकि अगर ये हिल गया, अगर ये ख़राब रहेगा तो आपका सब कुछ ख़राब रहेगा, ठीक है। बोलते हैं माइंड ऐसा चीज़ होता है कि उसमें डिस्टर्बेंस हो गया तो पूरा बॉडी डिस्टर्बेंस, लेकिन सेकंड चीज़ आपका पेट ही होता है। अगर आपका पेट ख़राब है तो आप दिन भर ऐसे ही उड़ोगे, मतलब सही से आप कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं। तो ये देखिए, मैं आप पे अनुसंधान कर रहा हूँ, आप पे शोध कर रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ। इस चैप्टर से ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर मैं यहाँ से आपको एक नंबर इस चैप्टर से मिलेगा तो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, अगर आप इस पे शोध करने लग गए, अनुसंधान करने लगे, तो आपका UP लेखपाल में सिलेक्शन हो जाएगा। ये जो अन्य टीचर पढ़ाएंगे वो तो बस ठीक है, आपको थ्योरेटी, थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ा देंगे, लेकिन जो मैंने अभी तक बातें बोली हैं, अगर कोई बच्चा समझदार होगा, मुझे नहीं पता कि कौन लोग समझदार हैं, कौन लोग कैसे मेरी बातों को ले रहे हैं, लेकिन हाँ, अगर आप लोग अच्छे से समझ रहे होगे तो आज से मेरी बातों को ध्यान दीजिएगा। एक कॉपी पेज लो, ठीक है, या डायरी लो, उस पर दिन भर के अपनी छोटी-छोटी गलतियाँ, छोटे-छोटे अचीवमेंट्स, सब कुछ लिखना स्टार्ट कर दो। आपका टाइम टेबल क्या है, आपने एक घंटे का शेड्यूल फिक्स किया था तो उसमें आप कितने एक्यूरेसी के साथ में एक घंटे आपने पढ़ाई किया। तो यही सारी सारी चीज़ें हैं, यही इसी पे आपको शोध करना है, अपने आप पे शोध करना है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा अब नहीं, अब बहुत ज़्यादा हो रहा है, बाकी हम वीडियो क्लास में ले लेंगे, ठीक है। आगे का पॉइंट देखते हैं क्या है।
आगे का पॉइंट है दोस्तों, सामाजिक समस्या की गुणात्मक प्रकृति, इसको भी हमें देखना है। अब हम बात नहीं करेंगे। देखो यार, मेरी आदत है कि मैं चीज़ों को बहुत डीप में ले जाने लगता हूँ। मेरी ये टीचिंग, मतलब मुझे लगता है कि यार जब तक आपको एक प्रैक्टिकल चीज़ें ना समझा दी जाएँ तब तक थ्योरी बेकार है। मैं यहाँ पे डिटेल करता हूँ प्रैक्टिकल करके, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। फिलहाल वो समय नहीं रहा है। सामाजिक समस्या की गुणात्मक प्रकृति होती है और सही माप असंभव है, इसीलिए फिर हमें सामाजिक अनुसंधान या फिर इसके चरणों को देखना होता है और उसको हमें फॉलो करना होता है। आगे देखिए दोस्तों, बहुत लंबा हो जा रहा है यार। वैज्ञानिक पद्धति, जैसा कि डेफिनेशन ही देखेंगे क्योंकि मैंने ऑलरेडी कई सारी चीज़ें इसके बारे में एक्सप्लेन कर दी हैं। तो वैज्ञानिक पद्धति क्या है? ज्ञान प्राप्त करने का व्यवस्थित तरीका या कुशल खोज। एकॉफ एंड चर्चमैन के हिसाब से, एकॉफ एंड चर्चमैन के हिसाब से ज्ञान प्राप्त करने का व्यवस्थित तरीका या फिर कुशल खोज, ठीक है। इसकी विशेषताएं क्या है? प्रामाणिकता या सत्यापनशीलता। प्रामाणिकता, भाई किसी चीज़ के प्रमाण के बेसिस पे अगर हम काम करेंगे या फिर सत्यापनशीलता के बेसिस पे काम करेंगे तो ये वैज्ञानिक पद्धति ही होगी। और वस्तुनिष्ठता, यानी कि हमारी, मैंने बताया था कि वस्तु के पास, वस्तु के प्रति आप कितने निष्ठावान हो। क्रमबद्धता, निश्चयात्मकता, पूर्वानुमान, ठीक है, ये सारी क्या है? ये वैज्ञानिक, ध्यान देना दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि वैज्ञानिक पद्धति की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं। आपके एग्जाम में 4-5 ऑप्शन दे सकता है यहाँ पे, तो आपको ध्यान रखना है पूर्वानुमान, निश्चयात्मकता, प्रामाणिकता या फिर सत्यापनशीलता, वस्तुनिष्ठता, क्रमबद्धता, ये सारी वैज्ञानिक पद्धति की विशेषताएं हैं। अगला देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है, वस्तुनिष्ठता को थोड़ा सा हमने डिफाइन किया है। वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठता, निष्पक्षता के साथ घटना या परीक्षण, परीक्षण की वस्तुनिष्ठा। क्या लिखा है मैंने? निष्पक्षता के साथ घटना का परीक्षण ही वस्तुनिष्ठता है। ऑब्वियस सी बात है, मैंने बताया था। देखिए जब आप ऐसे पढ़ोगे तो कंफ्यूज जाओगे, लेकिन जब आप कोई आपको वस्तु दे दी गई है, ठीक है, अब अगल बगल में भी कुछ चीज़ें हैं, आप गए चेक करने के लिए, इस पर वैज्ञानिक शोध करने के लिए, तो आप यहाँ वहाँ डाइवर्ट तो नहीं हो रहे हो, ठीक है, डाइवर्ट तो नहीं हो रहे हो, निष्पक्षता के साथ इसको चेक करना है। ऐसे नहीं कि आप इन पे फोकस करने लगे, इन पे फोकस करने लगे, आप निष्पक्ष होकर किसी वस्तु पे आप आ, अपना परीक्षण कीजिए, वही है वस्तुनिष्ठता। अगला है व्यक्तिनिष्ठता। व्यक्तिनिष्ठता का मतलब क्या है? जब अवलोकन वैयक्तिक तथा पक्षपात, व्यक्तिनिष्ठता या वस्तुनिष्ठता, एक ऐसे ही समझ लीजिए, आप किसी के पक्ष में कोई निर्णय तो नहीं देना चाहते हो, या आपका माइंड ही तो नहीं ऐसा है कि कोई, जैसे एक लड़की आपके पास काम करवाने के लिए आती है, मान लिया कि आप एक अधिकारी हो, ठीक है, देखिए मैं आपको एक अधिकारी लेखपाल ही बना दे रहा हूँ, ठीक है। मान लिया आप लेखपाल हो, आपके पास एक लड़की आ रही है आय प्रमाण पत्र बनवाने के लिए, साइन वगैरह करवाने के लिए जो भी है, और एक लड़का आ रहा है साइन वगैरह कराने के लिए। लड़की बहुत खूबसूरत है, ठीक है, अब मंडोला डोला हो गया, ठीक है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आप इसके प्रति ज़्यादा समर्पित हो काम करने के लिए, कहीं ये बुरा ना मान जाए, कहीं इसका काम ना गड़बड़ हो जाए। भाई इंसान तो ये भी है और ये बदसूरत था, ये लड़का था, आपके, आ, आपकी कैटेगरी का था, आपके समुदाय, क्या बोलते हैं उसको, आपके बिरादर थे, तो आपने इनको भाव ही नहीं दिया, आपका भाव पूरा का पूरा अपोजिट साइड में चला गया, अपोजिट है, समझ रहे होगे। तो ये चीज़ें गलत हो जा रही हैं। यही बोला है कि व्यक्तिनिष्ठता होनी चाहिए, आपके प्रति दोनों लोग समान हैं, आप दोनों का काम बराबर तरीके से कीजिए, यही है व्यक्तिनिष्ठता, ठीक है। अगला देखिए, सामाजिक सर्वेक्षण क्या है। सामाजिक सर्वेक्षण सामाजिक घटनाओं के व्यवस्थित एवं वैज्ञानिक अध्ययन की प्रणाली है। देखिए दोस्तों, कई सारी बुक में आपको कई तरह के डेफिनेशन देखने को मिलेगा, ठीक है, कई तरह की बुक इस पर छपेंगी, कई चैप्टर होगा, तो आपको बस एक मतलब लेके चलना है, आपको डेफिनेशन पे ज़्यादा फोकस नहीं करना है, आप इस शब्द का मतलब समझ लेना है, बस यही बहुत है, ठीक है। देखिए बाकी आपका माइंड इतना है कि आप एग्जाम में ऑप्शन वगैरह देख के अगर आ रहा है तो देख के कर लोगे। देखिए सामाजिक सर्वेक्षण सामाजिक घटनाओं के व्यवस्थित एवं वैज्ञानिक अध्ययन की प्रणाली है। आई थिंक समझ गए होंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, जो बड़ी बात होगी मैं खुद समझाऊंगा। अगला है अनुसंधान प्ररचना या फिर शोध प्रारूप। देखिए प्रारूप यानी कि ड्राफ्ट होता है, आई थिंक ड्राफ्ट कमेटी बैठी थी ना, प्रारूप समिति, ठीक, तो कुछ ऐसा ही है। आ, यही है कि शोध का ड्राफ्ट तैयार करना किसी भी सामाजिक अनुसंधान की प्रकृति को, नेचर को, यानी कि कोई भी ये ऑब्जेक्ट है तो इसके नेचर को समुचित रूप में पूरा करने के लिए प्रारंभ में ही निर्धारित की गई योजना, यानी कि इसको हमें कैसे कैसे स्टेप वाइज प्रोसीड करना है, हम पहले से इसकी रूपरेखा तय कर लें। ऐसा नहीं कि आज हम ये कर रहे हैं तो फिर यहाँ से उठ के पढ़ने लगे। यही चीज़ आपको पढ़ाई में भी करनी है, ए टू जेड ये चैप्टर जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये आप अपनी पढ़ाई पे कर लोगे, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसे नहीं कि कभी ये पढ़ लिया, कभी वो पढ़ लिया, कभी रैंडमली नहीं। अगर आपने पहले से क्रमबद्ध तरीके से मॉर्निंग में उठ के अपने पूरे दिन का प्रारूप तैयार कर लिया है कि हाँ मुझे इस टाइम पे ये चीज़ पढ़नी है और हंड्रेड परसेंट अपना टारगेट मुझे पूरा करना है, तो वास्तव में फिर चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो यही सब है, वैज्ञानिक शोध यही है, ठीक है। आप खुद पे सब कुछ अप्लाई करते चलना, आपको रिजल्ट, आपको ये चैप्टर पे कमांड ऑलरेडी हो जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक समझ गए होंगे शोध प्रारूप क्या है, आप खुद समझ गए होंगे अपने। जब जब मैं आपको समझाता हूँ आपके एग्जाम्पल को, आपके एग्जाम को लेके, लेखपाल को लेके, तो आई थिंक आपको ज़्यादा समझ में आ रहा होगा। देखिए अब ये क्या है, ये लचीला है, ये जो इसकी विशेषता है ये लचीला है। ऑब्वियस सी बात है, माइंड आपका लचीला है, ये नहीं लचीला है, माइंड आपका लचीला है। आपने सोचा कि हम एक घंटे में हिंदी पढ़ लेंगे, दिमाग घूम गया, यार हिंदी तो आती है, लाओ मैथ उठाते हैं, मैथ पे कमांड करना है, तो ये लचीला है। ऐसा नहीं कि हिंदी पढ़ना है तो पढ़ना ही है, कोई बहुत ज़्यादा मजबूरी नहीं है आपकी, ठीक है। मित व्ययी है, कम खर्चे में काम चल जाए पीडीएफ वगैरह से, है ना, जैसे मैं देने वाला हूँ अभी कम से कम दाम में। तो ये सारी चीज़ें हैं, मितव्ययी हैं। बुक लोगे आप, अभी जाओगे बुक लेने तो तीन सौ रुपये या साढ़े तीन सौ रुपये की बुक खरीदोगे, ठीक, साढ़े तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये की बुक खरीदोगे, उसमें क्या मिलेगा आपको? इतिहास मिलेगा पूरा का पूरा। और इतिहास को छांट के खुद का नोट बनाना एक बहुत बड़ी बात होती है। मैं इतने दिन से यही चीज़ कर रहा हूँ, अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाया, आप समझ सकते हो। और इतने अच्छे से, इतने डेडिकेटली कर रहा हूँ, समझ सकते हो कि कितने अच्छे से कर रहा हूँ। कभी-कभी दिक्कत आ जाती है, नहीं करता हूँ तो फिर और आपको तो चा-, चार सब्जेक्ट देखने हैं, मैं तो यही इसी पे फोकस किया हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हो। काट काट के उसका जो सार है वो निकालना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है वो बहुत लंबा हो जाएगा। यानी कि ऐसे चीज़ से जुड़ो जो मितव्ययी हो, यानी कि आप मुझसे जुड़ो, जस्ट आपको कुछ ही मिनिमम प्राइस में। एक बच्चे ने कमेंट किया, जाके कमेंट में देख लेना, मुझे अच्छा लगा। फिलहाल अगर वो रेट सही होगा तो उसी पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। देखिए अगला है विश्वसनीय, आप मुझ पर विश्वास करते हो, बहुत अच्छी बात है। कार्यकुशल, मैं कार्यकुशल हूँ ये आप डिसाइड करोगे, और आप कितने अच्छे कार्यकुशल हो ये आपका एग्ज़ाम, आपका सिलेक्शन डिसाइड करेगा, ठीक है। मुझमें कमी निकालनी है या फिर आप में कमी निकालनी है, ये खुद आप पे, ये भी आप पे डिपेंड करता है। कुछ लोग मुझमें कमी निकालते निकालते दो महीना व्यतीत कर देंगे, और कुछ लोग अपने आप को सुधारते सुधारते दो तीन महीना व्यतीत करने वाले हैं। तो ये चीज़, ये चीज़ें भी आपको देखनी है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, ये है निदर्शन या प्रतिदर्श। अब अगर आप, मैंने यहाँ ये सैम्पलिंग ना देखा होता तो मुझे खुद समझ में नहीं आता, क्योंकि ये शब्द कुछ ऐसा है कि वो शायद जो ग्रामर पढ़ के पीएचडी करके आया है वही समझ पाएगा। देखिए इंग्लिश में बोलते हैं सैम्पलिंग और हिंदी में बोलते हैं निदर्शन या फिर प्रतिदर्श। देखिए मैं ऐसे ही समझा दे रहा हूँ सैम्पलिंग। जब मैं एक टाइम पे अपना इंजीनियरिंग कंप्लीट कर रहा था, टू थाउजेंड फोर्टीन या थर्टीन की बात है, उस टाइम पे एक डेटा कम्युनिकेशन एक Topic था, उसमें ये सैम्पलिंग हम लोगों को बहुत डिटेल में कराया गया था। सैम्पलिंग क्या होता है कि किसी चीज़ को एक सैंपल देना, जैसे कोई एक एनालॉग डेटा है या फिर डिजिटल डेटा है, तो डिजिटल डेटा क्या होता है, ऐसे ऐसे हो सकता है, कोई चीज़ें बड़ी छोटी हो सकती हैं, तो इसको अगर हम एक सैंपल में लाएंगे ऐसे करके, ठीक है, ये ग्राफ हो गया ऐसे, तो ये क्या है, इसकी हमने एक सैम्पलिंग कर दी, ठीक है, यानी कि इसको हमने एक शेप में ला दिया है। बहुत आसान समझाऊंगा, बहुत टेक्निकल जाऊंगा तो वो भी गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये होती है सैम्पलिंग। सैम्पलिंग का मतलब जो उसके अंदर चीज़ें मौजूद हैं वो एक तरह की प्रकृति की हैं, ये सैम्पलिंग होता है। तो वही ये सैम्पलिंग। अब देखिए यहाँ पे क्या है, एक निदर्शन संपूर्ण समूह का न्यूनतम प्रतिनिधि है। गुड़ी तथा हॉट ने इसको बोला था, कोई मतलब नहीं इस चीज़ का। एक है इसका गुण देख लिया, गुण, गुण देख लीजिए आप, यह है समय बचत, धन बचत, परिश्रम बचत और प्रशासनिक सुविधा। ऑब्वियस सी बात है, जब मैंने बोल दिया कि इसमें जो डेटा है ये कुछ एक जैसा है और अगल, अगला सैंपल जो है कुछ ऐसा है, इसमें जो डेटा है वो एक जैसा है, ठीक है, तो आपको पता है कि हाँ ये डेटा अलग है और ये डेटा अलग है, बार बार आपको छांटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर दोनों मिक्स रहेगा, अगर इसको मैं ओवर सैंपल कर दूंगा, ओवर राइटिंग कर दूंगा इसका इसका, तो ये चीज़ें ये भी इसी पे पहुंच जाएंगे ऐसे, ठीक है। अब खोजते रहो कहाँ पे कौन सा डेटा गया, यानी कि क्या है, अगर हम सब सैम्पलिंग कर देंगे, अलग अलग दोनों को कर देंगे, तो वहाँ से हम समय की बचत कर सकते हैं। अब चीज़ें आप समझ गए होंगे, जब एक चीज़ की बचत हो गई तो अपने आप दो तीन चीज़ों की बचत ऑलरेडी हो जाती है। धन बचत, परिश्रम बचत, प्रशासनिक सुविधा, ये आप अपने ऐड कर लो, ठीक है। अगला पॉइंट है अवलोकन।
देखिए अब अवलोकन अगर हम इसकी इंग्लिश लेंगे तो जस्ट हमको निकल के आ रहा है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन आई थिंक आप समझ रहे होगे। किसी चीज़ को ऑब्जर्व करना, ऑब्जर्व का मतलब क्या है, किसी चीज़ को समझना, उसके बारे में अध्ययन करने की कोशिश करना, ऑब्जर्वेशन, ठीक है। अपने आप का ऑब्जर्वेशन, आप कितने अच्छे से पढ़ रहे हो लेखपाल के लिए, ठीक है, उसका ऑब्जर्वेशन। तो यही चीज़ है, निरीक्षण करना, प्रेक्षण करना, ठीक है। देखिए एक वैज्ञानिक थे, अब वैज्ञानिक है कौन है, दार्शनिक बोलोगे इनको मुझे नहीं पता, या फिर सामाजिक अनुसंधानकर्ता आप बोल दो, ठीक है, अगर आप शुद्ध हिंदी पर जा रहे हो तो। इन्होंने गोल्ट गाल्टुंग नाम था इनका, गाल्टुंग के अकॉर्डिंग अवलोकन या फिर ऑब्जर्वेशन सभी प्रकार की इंद्रिय ग्राह्य विषय वस्तु का आलेखन है। मैंने बोला था ना कि आप ऑब्जर्वेशन खुद करते हो, यानी कि आप ही एक इंसान हो कि जो अलग चीज़ों से जो चीज़ें हैं उसका भी ऑब्जर्वेशन करोगे, खुद के अंदर जो चीज़ें हैं उसका भी ऑब्जर्वेशन करोगे। ऑब्जर्वेशन करने वाला एक इंसान हो सकता है या फिर इंसान के द्वारा बनाई गई कोई चीज़ हो सकती है, जैसे कंप्यूटर वगैरह हो गया, वो भी ऑब्जर्वेशन कर सकता है, ठीक है। फिलहाल इसमें देखिए क्या है, अब इंद्रिय जो मैंने यहाँ पे, मैंने इसलिए बोला इंसान पार्टिकुलर, इंसान के द्वारा बनाई चीज़ जो है उसके अंदर इंद्रिय विशेषता नहीं होती है। इंद्रिय क्या होती है, पांच इंद्रियां होती हैं। अगर वास्तव में आप समझदार हो तो कमेंट सेक्शन में पांचों इंद्रियों के नाम लिख के बता देना मुझे, मैं जान जाऊंगा कि आप सामाजिक गतिविधियों में या फिर आ, सामाजिक जनरल नॉलेज में भी आप इन्वॉल्व हैं। अगर आप पहली बात तो यहाँ तक आए ही नहीं होंगे, मुझे पता है कि जो लोग आए होंगे उनका मैं शुक्रिया करता हूँ, थैंक्स बोलता हूँ कि आप लोग का सिलेक्शन शायद जल्दी से जल्दी होने वाला है, इसलिए आप इतने डेडिकेट होकर पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है। देखिए इंद्रियां जो होती हैं उसको आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना, नहीं पता है तो आप सर्च कर लेना गूगल पे, देख लेना, मत करना कमेंट, लेकिन एटलीस्ट खुद जान लेना। देखिए विशेषता क्या है, इंद्रिय उपयोग यानी कि इंसानी है, इंसान की बात हो रही है, निरीक्षण या प्रेक्षण में इंसान की बात हो रही है। आंकड़ा संकलन, सूक्ष्म अध्ययन, उप उपकल्पना निर्माण, यानी कल्पना जो होती है, ठीक है, उसके ऊपर भी जो कल्पना होती है या कल्पना के थोड़ी सी कल्पना आप बोल सकते हो, बहुत ज़्यादा कल्पनाशील चीज़ें नहीं, उपकल्पना। भाई कोई चीज़ हम थिंकिंग करेंगे, एक तरह से कल्पना में आएंगे, एकदम से कल्पना में नहीं, थोड़ी सी कल्पना में आएंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। कल्पना में नहीं जाना इस लेवल पे कि बस हाँ हम बन गए और अभी बने ही नहीं हो, मेहनत कर ही नहीं रहे हो, ठीक है। मेहनत करोगे तब ना बनोगे, वो कल्पना, ठीक है, ऐसे ही समझ लो। फिर अगला अनुसूची, अनुसूची में शेड्यूल बोलते हैं इसको। अब इसको नहीं बताऊंगा यार, अनुसूची पढ़ते आए हो, शेड्यूल क्या होता है संविधान में। सूची या नामावली, प्रश्नावली, अवलोकन, साक्षात्कार, तीनों की विशेषताएं होती हैं। विशेषता इसकी होती है, विशेष आकार होता है और प्रत्यक्ष संपर्क होता है, क्रॉस क्वेश्चन व्याख्या होती है, ठीक। अगला पॉइंट है साक्षात्कार। साक्षात्कार भी आपको पता होगा, इंटरव्यू देने जाते हो, अगर आपने बीटेक वगैरह कर रखा है तो कई लोगों ने इंटरव्यू दिया होगा, या फिर मतलब टेक्निकल कंपनी में, या फिर अगर आप लोगों ने बीकॉम वगैरह किया होगा तो भी मतलब जो पढ़े लिखे हैं भाई, जिन्होंने जॉब के लिए कहीं ना कहीं इंटरव्यू दिया होगा, वही चीज़ है यहाँ पे। दो या अनेक व्यक्तियों के बीच वार्तालाप अथवा मौलिक मौखिक उत्तर शामिल होते हैं। दो पक्ष वार्तालाप मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। उद्देश्य क्या है, संस्था में प्रवेश, नेता इंटरव्यू आदि। संस्था में प्रवेश करने के लिए भी आप इंटरव्यू देते हो। आज तक पे जब आते हैं, क्या नाम है उनका भी, अरे बीजेपी वाले हैं, कौन है जिनको एक किसी ने विवेकानंद स्वामी बोल दिया था, चलो मुझे नाम नहीं याद आ रहा है फ़िलहाल। बहुत प्रवक्ता हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिंग करते हैं आगे यूट्यूब उस पर टीवी पे। चलिए ठीक है। साक्षात्कार के प्रकार, निदानात्मक साक्षात्कार, उपराचा उपचारात्मक साक्षात्कार, अनुसंधानात्मक साक्षात्कार। अनुसंधान में जब आप टेक्नोलॉजिकल जाते हो, मतलब किसी शोध संस्था में, जैसे इंडियन, जो मैंने बताया था स्टार्टिंग में, इंडियन स्टैटिस्टिक्स क्या है, क्या बोलोगे उसको, वो अनुसंधान टाइप की कोई संस्था है, वहाँ पे जब आप इंटरव्यू दोगे तो ये वाला हो गया। उपचारात्मक का मतलब नॉर्मली अगर आप देखोगे तो किसी चीज़ पे उपचार, वो मेडिकल का भी हो सकता है, वो किसी समस्या का भी समाधान हो सकता है। और निदानात्मक भी कुछ ऐसा ही होता है। निदान का मतलब क्या होता है, उसका भी मतलब समस्या का समाधान ही होता है। तो बस आप समझ के चलो कि इंटरव्यू के तीन टाइप होते हैं, निदानात्मक, उपचारात्मक और अनुसंधानात्मक। ठीक है, अगला देखिए गुणात्मक विशेषता, गुणात्मक विधियाँ क्या है। गुणात्मक विधियों में आप देख लीजिए, जस्ट वन सेकेंड दोस्तों, देखो रिकॉर्ड हो रहा है या फिर नहीं। हाँ हो रहा है भाई, पता लगे हम मेहनत करते रहें और कुछ रिजल्ट पता लगे ना मिले, फिर मुझे हार्ट अटैक ऐसे ही आ जाएगा, इतना मेहनत कर रहा हूँ, बोल नहीं पा रहा हूँ। जस्ट वन सेकेंड पानी पी लूँ। हाँ हाँ, गुणात्मक विधियाँ आप ये समझ लीजिए, ज़्यादा कुछ नहीं है, नॉट इम्पोर्टेंट. आप देख रहे हो यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आ रहा था मुझे भी, कुछ अजीब टाइप में टर्म्स थे। तो सहभागी अवलोकन, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, आपको समझना है कि दो तरह का होता है, सहभागी और असहभागी। सहभागी का मतलब आप जैसे इतना समझ लो कि आप कोई काम कर रहे हो और आपने किसी का हेल्प लिया है तो वो दोनों मिलकर काम कर रहे हो तो सहभागी हो गया, और कोई नहीं मिलकर हेल्प कर रहा है तो असहभागी हो गया। आके देखते हैं दोस्तों। अगला है सामाजिक एवं ग्रामीण अनुसंधान के प्रकार। दोस्तों इसमें आपको हेडिंग जस्ट याद रखना है कि कितने टाइप के प्रकार होते हैं, बाकी कोई बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं देना है हमको यहाँ पे। अगर मैं डिटेल देने लगूंगा तो अभी से वीडियो एक घंटे का हो जाएगा, तो मैं उम्मीद करूँगा कि मेरी जो थिंकिंग है वो यहाँ पे नहीं आएगी, जस्ट जो थ्योरी यहाँ पे लिखा हुआ है वो मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, पहला है अन्वेषणात्मक या अथवा निरू निरूपणात्मक। ठीक है, देखिए सामाजिक, थोड़ा एनर्जी, सामाजिक एवं ग्रामीण अनुसंधान के प्रकार में जो है अन्वेषणात्मक और निरूपणात्मक। ठीक है, जब शोधकर्ता किसी सामाजिक घटना के पीछे छिपे कारणों को ढूंढ कर निकालना चाहता है ताकि किसी समस्या के सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक पक्ष के संबंध में पर्याप्त ज्ञान प्राप्त हो, तब इस अध्ययन के, तब इस अध्ययन के लिए जिस शोध का सहारा लिया जाता है दैट्स इट, अन्वेषणात्मक शोध।
फिर से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जब शोधकर्ता किसी सामाजिक घटना के पीछे कोई घटना घट गई है उसके पीछे कारणों को ढूंढ कर निकालना चाहता है, ठीक है, निकाल लिया, ताकि किसी समस्या के सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक पक्ष के संबंध में ओके पर्याप्त ज्ञान प्राप्त हो, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, उस समस्या के पीछे सैद्धांतिक और व्यवहारिक पक्ष जो भी है उसका हमें ज्ञान प्राप्त हो, इसी को जो इसी तब इस अध्ययन के जिस तरह का शोध का सहारा लिया जाता है उसे हम अन्वेषणात्मक शोध बोलते हैं। उद्देश्य क्या है? समस्या के संबंध में प्राथमिक जानकारी जानकारी प्राप्त करना, हाइपोथेसिस का निर्माण, ये देखना ध्यान देना, हाइपोथेसिस का निर्माण हम किस शोध के अंतर्गत करते हैं, तो ये ध्यान देना अन्वेषणात्मक शोध के अंतर्गत करते हैं। ये क्वेश्चन बन सकता है, हाइपोथेसिस का निर्माण किस शोध के अंतर्गत होता है, तो अन्वेषणात्मक शोध के अंतर्गत होता है। अध्ययन की रूपरेखा वगैरह तो ये तो हम पहले भी देखते चले आए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला पॉइंट देखिए, वर्णनात्मक शोध। वर्णन का मतलब क्या है? किसी चीज़ को, किसी चीज़ को और उसको एक्सप्लेन कर देना। उद्देश्य क्या है इसका? अब मैंने नहीं लिखा डेफिनेशन क्योंकि मुझे पता है वर्णनात्मक शोध का मतलब क्या है। किसी चीज़, कोई अगर ऑब्जेक्ट है उस पर आप गए शोध करने के लिए तो उसको डिटेल में एकदम से शोध करो, ठीक है। वर्णनात्मक, देखिए, विषय या समस्या के संबंध में यथार्थ वास्तविक तथ्यों को एकत्रित कर उनके आधार पर विवरण प्रस्तुत करना, ठीक है, वही हो गया वर्णनात्मक। आगे देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है, परीक्षणात्मक शोध, प्रयोगात्मक सोच, परीक्षणात्मक या प्रयोगात्मक, प्रैक्टिकल बोलते हैं भाई हिंदी में, इंग्लिश में। देखिए, मौलिक विज्ञान में विषयों को नियंत्रित अवस्थाओं में अवलोकन परीक्षण के द्वारा सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करने को ही परीक्षणात्मक शोध कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना दोस्तों, ये भौतिक विज्ञान जो लिखा हुआ है ना, इसको दिमाग में डाल लेना अपने बत्ती बना के। ये ऑब्जेक्टिव में भी आपको पूछने दिखने को मिल सकता है कि ये भौतिक विज्ञान के अंतर्गत किस शोध का हम अध्ययन करते हैं, तो ये भौतिक विज्ञान के अंतर्गत जो आता है शोध, वो आपका परीक्षणात्मक शोध आता है या प्रयोगात्मक शोध आता है। यही आपको पकड़ना है इस डेफिनेशन में, बाकी और कुछ ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। तो फिर से मैं बोल रहा हूँ, भौतिक विज्ञान में विषय को नियंत्रित अवस्थाओं में अवलोकन परीक्षण के द्वारा सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करने को ही परीक्षणात्मक शोध कहते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, विशुद्ध शोध। मैंने बताया था शुद्ध का उल्टा विशुद्ध होता है, ये बताया था ना, गलत गलत आप समझ रहे हो। विशुद्ध जो होता है वो प्योर होता है, एकदम से आपने किसी चीज़ पे इन्वेस्टिगेशन किया है, रिजल्ट मिल गया, उसको आप जब फिर से इन्वेस्टिगेट करोगे, यानी कि दो तीन बार चार बार इन्वेस्टिगेट करने के बाद में जब आप एकदम से hundred percent accuracy, hundred percent accuracy जब आप निकाल लोगे, उसमें point zero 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 one की भी त्रुटि नहीं रह जाएगी, तो उसी को बोलते हैं विशुद्ध, ठीक है। आई थिंक आप इससे ज़्यादा मेरी बातों को समझ गए होंगे। देखिए अब डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है। डेफिनेशन में लिखा हुआ विशुद्ध अनुसंधान व्यवहारिक उपयोगिता को दृष्टि में रखकर नहीं किया जाता है। भैया हमको व्यवहार नहीं देखना है, हमको जो सही है वो देखना है। ज्ञान के लिए ज्ञान के लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ता है। ये इसमें अगेन विशुद्ध वाले में ये लाइन आपको याद रखना है, ज्ञान के लिए ज्ञान। भौतिक विज्ञान वाला किसमें था? प्रयोगात्मक वाले में था। ऐसे ऐसे जो डेफिनेशन मैंने बताया था पिछले वाले में, उसमें जो की पॉइंट था उसको मैंने बता दिया है कि ये किसके अंतर्गत आता है, ये आपको याद करना है, ठीक है।
देखिए, विशुद्ध शोध में ज्ञान के लिए ज्ञान, ये इसका की पॉइंट है, ध्यान देना। अगला इसका उद्देश्य जो है यह है ज्ञान की प्राप्ति, ठीक है। पुराने नाम का शुद्धिकरण, अरे यार पुराने ज्ञान का शुद्धिकरण, भाई नाम कहाँ से आ गया इसमें? जस्ट वन सेकेंड, फिर से पानी पी लूँ। हाँ, हाँ, ज्ञान की प्राप्ति, ओके, हमने प्राप्ति कर ली है ज्ञान की, आगे बढ़ते हैं। पुराने ज्ञान का शुद्धिकरण, भाई जो हमने पुराना ज्ञान लिया था उसको हमने शुद्ध भी कर लिया, आगे बढ़ते हैं। सत्य की खोज, आहा अब तो हमें बुद्ध ही बन जाना है, है ना, अहम बुद्धम बुद्धम शरणम गच्छामि, सत्य की खोज में निकल जाओ, ठीक है। रहस्य उजागर करो, जैसे बुद्ध ने किया था। बोलते थे उस टाइम पे इतने ज़्यादा कुप्रथाएँ थी कि भगवान बुद्ध जब उन्होंने अपना रहस्य उजागर किया था, सत्य की खोज की थी, तो इसलिए उनके अनुयायी ज़्यादा बन गए थे, क्योंकि वास्तव में उस समय धर्मांधता ज़्यादा थी। फिलहाल डिटेल में नहीं जाएंगे, मैंने बोला मुझे अपनी थिंकिंग पे कंट्रोल रखना है, अदरवाइज लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। अगला पॉइंट है व्यावहारिक शोध। जब उपयोगितावादी दृष्टिकोण को लेकर उद्योग या प्रशासन के लिए तथ्यों का संकलन किया जाता है, ध्यान देना दोस्तों, उद्योग या प्रशासन, क्या लिखा है मैंने, उद्योग या प्रशासन, उपयोगितावादी दृष्टिकोण, जहाँ पे उद्योग की बात आएगी, प्रशासन की बात आएगी, वहाँ पे फ़ायदे की बात आती है। उपयोगिता भाई हमारी ज़रूरी चीज़ें क्या है उसकी उसकी बात आती है। यानी कि व्यवहारिक में क्या होगा, उद्योग, प्रशासनिक उपयोगिता दृष्टिकोण, ये सारी चीज़ें आपको आपके माइंड में होनी चाहिए। ये मैंने की पॉइंट बता दिया, याद करने का तरीका। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसका उद्देश्य क्या है, इसका संबंध सामाजिक जीवन के व्यवहारिक पक्ष से है। मैंने बताया ना कि जहाँ सामाजिक जीवन का व्यवहारिक पक्ष आएगा वहाँ पे उद्योग, प्रशासन, बिजनेस, नौकरी, इसकी उपयोगिता है ना, घर, बच्चे, बाल, ये सब बाल बच्चे बोलते हैं, ऐसा मैंने उल्टा बोल दिया था अभी, ठीक है। आगे देखिए क्रियात्मक शोध क्या है। क्रियात्मक शोध यह, यह भी व्यावहारिक शोध का ही एक प्रकार है। जस्ट अभी जो मैंने बताया था ऊपर, यह भी उसी का प्रकार है। अब इसमें क्या है, इसकी प्रकृति निदान, निदानात्मक होती है। निदान का मतलब होता है किसी समस्या का समाधान, ठीक है, यानी कि जो प्रॉब्लम हमें यहाँ पे आई है, अब व्यवहारिक में जब दिमाग लगाओगे पैसा के लिए, नौकरी के लिए, उद्योग और प्रशासन के लिए, तो इसका निदान जरूरी है। यानी कि ये जो क्रियात्मक शोध है ये इसके निदान से संबंधित है, इसकी प्रकृति निदानात्मक होती है। यहाँ पे टेंशन वाला है और जब हम टेंशन को सॉल्व कर लेंगे और घर द्वार चलाएंगे अपना, तो वो निदानात्मक यानी कि क्रियात्मक बोध हो गया, यानी कि हम क्रियात्मक हो चुके हैं, यानी कि काम हमारा चल रहा है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, मूल्यांकन शोध। <clears throat> मूल्यांकन शोध में क्या है, मूल्यांकन का मतलब एक होता है मूल्य का अंकन, मूल्य को आंकना, किसी विषय वस्तु का मूल्य आंकना, कितने लेवल का, कितने पानी का वो चीज़ है। इसमें लिखा क्या है देख लेते हैं। यह शोध <clears throat> वास्तविक जगत में संपादित की गई ऐसी खोज है, ध्यान से समझना, यह खोज वास्तविक जगत में संपादित की गई ऐसी खोज है जिसके माध्यम से यह मूल्यांकन किया जाता है कि व्यक्तियों के किसी समूह विशेष के जीवन में सुधार लाने के उद्देश्य से जो कार्यक्रम बनाया गया है वह अपने उद्देश्यों की प्राप्ति में कहाँ तक सफल रहा, इसी का मूल्यांकन, इसी को मूल्यांकन शोध बोलते हैं। ठीक है, तो मैंने डेफिनेशन एक भाषा में एक एक बार में पढ़ लिया है, फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ। यह शोध वास्तविक जगत में, रियल लाइफ में संपादित की गई ऐसी खोज है, ठीक है भैया, जिसके माध्यम से यह मूल्यांकन किया जाता है, जिसके माध्यम से ये हमें देखते हैं, आंकते हैं कि व्यक्तियों के किसी विशेष समूह, विशेष उनके जीवन में, ठीक है, व्यक्तियों के किसी विशेष समूह के जीवन में सुधार लाने के उद्देश्य से, यानी कोई ट्राइब्स है तो उसके जीवन में सुधार लाने के उद्देश्य से जो कार्यक्रम हमने बनाया था, ठीक है, जो हमने बनाया था, जो हमने प्रारूप बनाया था, ड्राफ्ट बनाया था, उसमें हम अपने उद्देश्यों में कहाँ तक सफल हुए हैं, यही होता है मूल्यांकन शोध। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। ठीक है, देखिए अगला पॉइंट है सांख्यिकीय शोध अनुसंधान। देखिए दोस्तों, ये एक बृहद लेवल का आप बोल सकते हो कि इसमें मैथमेटिकल का यूज आ जाता है। तो इसमें आपको माध्य, माध्यिका, बहुलक, विक्षेपण, विचलन, मानक विचलन, जो कि आपने रेलवे एनटीपीसी के एग्जाम में, फेज वन के एग्जाम में जब आप अपीयर होंगे तो ज़रूर पढ़े होंगे, तो वही आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें अप्लाई करनी होती हैं किसी शोध को कंसिडर करने के लिए, उसको प्रोसीड करने के लिए। ठीक है, तो अच्छा एक अगला पॉइंट आप देख लीजिए, जाते जाते एक मैंने डेफिनेशन लिख दिया, सह संबंध जब कभी आएगा तो ये अगर एग्जाम में आता, अच्छा मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान देना, हलवा नहीं समझ लेना इसको, सह संबंध लिखा हूँ तो कुछ सोच के लिखा हूँ। देखिए सह संबंध का मतलब ये होता है जब दो श्रेणी इस प्रकार संबंधित हो, ईजी है कोई दिक्कत नहीं है, जब दो श्रेणी इस प्रकार संबंधित हो कि एक, एक पद में कोई परिवर्तन आए तो दूसरे के में, दूसरे श्रेणी में भी परिवर्तन हो जाए, इसी को बोलते हैं सहसंबंधी, यानी कि वो एक दूसरे से संबंधित हैं। जब दो लोग जाओगे, ठीक है, कहीं लंबे सफ़र पे, वहाँ पे एक लोग का एक्सीडेंट हो जाएगा, ठीक है, और तो दूसरा क्या होगा, दूसरे का भी समझ लो कुछ ना कुछ कल्याण हो जाएगा वहाँ पे, ड्राइवर के किसी जंगल में बाई चांस अगर गए हैं, कुछ ऐसे एग्जाम्पल आप समझ लीजिए, ठीक है, कोई बहुत अच्छा एग्जाम्पल तो नहीं था फिलहाल। देखिए दोस्तों ये चैप्टर मैंने कंप्लीट किया, आप मुझे रिवार्ड दोगे क्या? रिवार्ड दो, क्योंकि यूट्यूब पे आई थिंक शायद पहली बार शोध शोध प्रणाली, आई थिंक मैंने जो ये चैप्टर पढ़ाया है, इसको मैंने जो आपके खुद से रिलेट करने की कोशिश की है, आपके यूपी के लेखपाल से रिलेट करने की कोशिश की है, इससे बेस्ट एग्जाम्पल अगर कोई दे दे तो मुझे कहना, ठीक है। अपने आप पे शोध करो, खुद पे विश्लेषण करो। इतना जो मैंने टाइप बताया, ये क्रियात्मक, प्रयोगात्मक, अन्वेषणात्मक, गुणात्मक है ना, ये जो जितने भी मैंने टाइप बताए हैं, इनको आप खुद पे अप्लाई करो, खुद पे सोचो, एक लिस्ट बनाओ, इस चैप्टर को बढ़िया से पूरा इसका जो डेफिनेशन है उसकी लिस्ट बनाओ, जो जो चीज़ें आप पे अप्लाई होती हैं, और यूपी के लेखपाल के एग्जाम की स्कीम तैयार करो, टाइम टेबल तैयार करो, और ज्ञान प्राप्ति के लिए ज्ञान प्राप्त करो, ठीक है। मिलते अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखना, जय हिंद।